दोस्तों इनकम टैक्स की नई सेक्शन 194Q की जो एप्लीकेबल डेट है वो जैसे जैसे पास आ रही है वैसे वैसे बड़ी बड़ी कंपनियों ने अपने बायर से एप्लीकेशन लेना शुरू कर दिया है। और उस एप्लीकेशन पे केवल उनको ये दो बातें बतानी है कि अगर आपके जो प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर 2020-21 की जो टर्नओवर है वो 10 करोड़ से ज़्यादा की है या फिर 10 करोड़ से कम की है। क्योंकि अब 1 जुलाई 2021 से कुछ जो अकाउंटिंग के जो मेथड है टैक्सेशन का उसमें कुछ बिलिंग में कुछ चेंजिंग होने वाली है। क्योंकि अब 1 जुलाई 2021 के बाद में अब अपना जो बायर्स है वो अपने सेलर्स का TDS है जो डिडक्ट करेगा, लेकिन उसकी भी दो कंडीशन है भी जो बायर्स TDS डिडक्ट कर रहा है अपने सप्लायर्स का, उसकी फाइनेंशियल ईयर 2020-21 में जो उसकी टोटल टर्नओवर है वो 10 करोड़ से ज़्यादा की रहनी चाहिए। और उन्होंने 1 अप्रैल 2021 से लेके और 30 जून 2021 तक उन्होंने 50 लाख रुपए से ज़्यादा की बिलिंग एक पर्टिकुलर किसी एक सप्लायर के साथ उन्होंने कर ली हो, तो उसके बाद में 1 जुलाई के बाद में अगर वो एडवांस पेमेंट करते हैं या फिर उनका कोई गुड्स परचेज पहले करते हैं, दोनों में से जो पहले होगा उसके ऊपर उनको 0.1% के हिसाब से TDS है जो डिडक्ट करना पड़ेगा। लेकिन हमारे चैनल्स के एक व्यूअर्स ने बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे से किया है और उनका क्वेश्चन ये है भी उन्होंने 5 अप्रैल 2021 को अपना बिजनेस ही नया स्टार्ट किया है और उन्होंने अभी तक 25 जून 2021 तक पर्टिकुलर एक ही सप्लायर्स के साथ उन्होंने 1 करोड़ से ज़्यादा की बिलिंग कर ली है, यानी कि 1 करोड़ से ज़्यादा का सामान उन्होंने परचेज कर लिया है। तो क्या अब उनको 1 जुलाई 2021 के बाद में अपने जो उनका सप्लायर्स है उनका TDS डिडक्ट करना पड़ेगा क्या, या फिर उनके ऊपर 206 सबसेक्शन 1H वाला नियम ही लागू रहेगा? तो इस वीडियो हम प्रैक्टिकली डिस्कस करेंगे भी इस ऐसे मैटर पे अब क्या रहने वाला है। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट भी है, वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन करें। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों जो हमारे व्यूअर्स का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन उनका ये था भी उन्होंने जो वर्किंग जो स्टार्ट करी है, बिजनेस जो स्टार्ट किया है वो इसी फाइनेंशियल ईयर के वर्ष के दौरान किया, यानी कि 2021-22 के दौरान ही उनका बिजनेस स्टार्ट हुआ है। तो अब जो कंडीशन होती है 194Q की वो यही है भी आपकी प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर की यानी कि 2020-21 की टर्नओवर अगर 10 करोड़ से ज़्यादा की है तो ही आप 1 अप्रैल 2021 से लेके जो 30 जून तक आपकी जो टर्नओवर है, आपने किसी एक सप्लायर्स के साथ 50 लाख रुपए से ज़्यादा की बिलिंग आप करवा चुके हो तो ही आपके ऊपर 1 जुलाई के बाद में 194Q की सेक्शन एप्लीकेबल होगी। तो अब इस कंडीशन के अंदर जो 194Q की जो सेक्शन है वो बिल्कुल ही भी लागू नहीं होती, क्योंकि उनका जो बिजनेस स्टार्ट जो हुआ है वो इसी फाइनेंशियल ईयर यानी कि 2021-22 फाइनेंशियल ईयर में ही शुरू हुआ है। तो प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में इसकी टर्नओवर हो बिल्कुल जीरो मानी जाएगी। तो ये कंडीशन तो उनके ऊपर अब एप्लीकेबल नहीं होगी। तो दोनों में से दोनों कंडीशन लागू होनी चाहिए, दोनों में से एक ही कंडीशन लागू हो रही है तो ये 194Q के सेक्शन से बाहर हो जाएंगे। अब बात आती है भी अब उनके ऊपर क्या 206 सबसेक्शन 1H लागू रहेगा, तो जो बिल्कुल लागू रहेगा, क्योंकि अब 206 सेक्शन उन्हीं के लिए लागू रहेगा भी आपकी जो टर्नओवर है किसी बायर्स के वो 10 करोड़ से कम है, लेकिन जो टर्नओवर है पर्टिकुलर एक सप्लायर्स के साथ वो 50 लाख रुपए से की ज़्यादा की वो कर चुके हैं, लेकिन जो सप्लायर्स है उनकी प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर की जो टर्नओवर है वो 10 करोड़ से ज़्यादा की है और 50 लाख रुपए की ज़्यादा की बिलिंग तो आपस में वो कर ही चुके हैं। तो अब उनके ऊपर टीसीएस का जो रूल है 206 सबसेक्शन 1H वाला, वो उनके ऊपर अब एप्लीकेबल रहेगा। तो अब ऐसी स्थिति के अंदर जो इन्होंने फाइनेंशियल ईयर 2021-22 के अंदर दौरान जिन्होंने बिजनेस शुरू किया है, चाहे अब उन्होंने किसी पर्टिकुलर एक सप्लायर्स के साथ चाहे उन्होंने 5 करोड़ की टर्नओवर भी क्यों ना कर लियो, लेकिन उनके ऊपर अब ये 194Q की जो सेक्शन है वो बिल्कुल भी लागू नहीं होगी। अब उनके ऊपर ये सेक्शन लागू होगी जो फाइनेंशियल ईयर 2022-23 का जो एप्लीकेबल होगा उसके ऊपर। अगर उनकी जो टर्नओवर है इस फाइनेंशियल ईयर 2021-22 के दौरान अगर 10 करोड़ से ज़्यादा की रहती है तो उनके ऊपर ये एप्लीकेबल हो जाएगा, क्योंकि उन्होंने एक कंडीशन तो फर्स्ट क्वार्टर में ही क्रॉस कर ली है। जो 50 लाख रुपए वाली बिलिंग की जो क्रॉस है वो उन्होंने फर्स्ट क्वार्टर में कर ली, क्योंकि उन्होंने 5 अप्रैल से लेके और 25 जून तक 1 करोड़ से ज्यादा की गुड्स जो अपने सप्लायर से परचेज कर चुके हैं, तो एक कंडीशन तो उन्होंने फर्स्ट क्वार्टर में क्लियर कर ली। अब बात आती है 10 करोड़ की। अगर 10 करोड़ की टर्नओवर उनकी 1 अप्रैल 2021 से लेके 31 मार्च 2022 तक टर्नओवर जो मतलब टोटल जो ट्रेडिंग अकाउंट में जो उनकी सेल जाएगी, जीएसटीआर जो उनका जो सेल है थ्री बी की, तो थ्री बी की जो सेल है वो आपकी काउंट होएगी, वो 10 करोड़ से आपकी ज़्यादा की रहनी चाहिए। तो अब ऐसी कंडीशन में 194Q जो अभी इस साल से एप्लीकेबल उनके ऊपर लागू नहीं होगा। अब बात आती है दोस्तों जो ये जो TDS जो डिडक्ट करना है वो किस प्रकार करना है। तो दोस्तों अगर आप अपने सप्लायर्स को अगर पेमेंट एडवांस करते हो, एडवांस का पेमेंट मतलब आप बिल टू बिल आप पेमेंट नहीं करते, आप राउंड फिगर में पेमेंट करते हो। मान लीजिए आप कभी 5 लाख रुपए की पेमेंट कर दी, कभी आपने 7 लाख रुपए की पेमेंट कर दी, हालांकि जो 50 लाख रुपए वाला जो क्राइटेरिया वो आपने पूरा कर लिया है, लेकिन उसके बाद अगर आप पेमेंट आपकी एडवांस रहती है तो ऐसी स्थिति में आपको करना क्या होगा, आप 1 जुलाई से लेके और 31 जुलाई तक टोटल आपको काउंटिंग करनी है भी आपने एडवांस पेमेंट ज़्यादा दी है या फिर 1 जुलाई से लेके 31 जुलाई तक आपने जो परचेज की इनवॉइस की जो वैल्यू है वो ज़्यादा है। तो दोनों में से जो ज़्यादा होगा तो उसके ऊपर आपको TDS है जो मंथ एंड पे ही आपको एक अपने जो सप्लायर्स है उनको आप डेबिट नोट दे सकते हो। क्योंकि अब एडवांस पेमेंट आप दे रहे हो, आपको जो डिपॉजिट करवाना है, क्योंकि अब ये मतलब रूल ये भी आपको अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में TDS है जो मतलब डिडक्ट करना है, लेकिन डिपॉजिट तो आपको अगस्त मंथ में करवाना है। तो ऐसी स्थिति के अंदर आपको नहीं पता भी आपका इनवॉइस की वैल्यू क्या रहेगी, या फिर आप एडवांस जो पेमेंट दे रहे हो वो आपकी एडवांस जा रही है या अभी प्रीवियस जो इनवॉइसिंग है उन्हीं के अगेंस्ट में जा रही है, तो वो आपको अभी तक नहीं पता है। लेकिन आपको करना क्या होगा, 1 जुलाई 2021 से लेके और 31 जुलाई तक आपको दोनों साइड अपने सप्लायर्स की क्रेडिट और डेबिट साइड दोनों देखनी है। अगर डेबिट साइड का टोटल ज़्यादा आ रहा है इसका मतलब आपने पार्टी को एडवांस पेमेंट ज़्यादा करी है, अगर क्रेडिट साइड का टोटल ज़्यादा आ रहा है तो इसका मतलब आपने जो परचेज किया है उसकी वैल्यू ज़्यादा है। तो दोनों में से जो ज़्यादा रहेगी उसके ऊपर ही आपको TDS है जो डिडक्ट करना होगा 0.1% के हिसाब से।
तो दोस्तों अगर वीडियो अगर आपको नॉलेजेबल लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।